वेल्कम वेक टु माई चैनल पुञ्ज इंटीरियो नमस्ते दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पुञ्ज इंटीरियो में और मैं हूँ आपकी दोस्त अब उजया आपने अभी तक अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, लाइक नहीं किया हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेर अपने दोस्तों के साथ जरू-जरू कर दीजेगा तो आज के इस वीडियो में मैं किचिन स्पेस सेविंग के कुछ टिप्स को लेकर आई हूँ आपके साथ मैट्रो सिटीज में किचिन बहुत छोटे होते हैं, जगए इतनी कम होती है कि सामान रखने के लिए हमें जगए नहीं मिल पाती है आज के वीडियो में मैं ना तो एक भी पैसा खर्च करूँगी, ना ही नेल्स लगाऊँगी और ना ही कोई शेल्स परचेस करूँगी सिर्फ एक छोटा सा जोगार यूज करके किचिन में एक छोटा सा कॉर्णर क्रेट करूँगी अगर हमें किचिन में एक छोटा सा कॉर्णर भी मिल जाए एक छोटी सी जगह मिल जाए तो हमें बड़े काम की लगने लगती है हमें लगता है कि उस छोटी सी जगह में हम अपना थोड़ा बहुत सामान रख लेंगे तो कैसे करूंगी तो आए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और मेरा वीडियो लास तक पूरा जरूर देखिएगा हम सभी अपने किचिन में धेज सारी खाना बनाने वाली बड़ी बड़ी चमचों, स्पून, फॉक, कर्ची, जबिया, दाल फ्राई करने का स्पून, पाव भाजी मैशर, चिम्चा, बेलन ये सभी यूस करते हैं तो ये सभी स्पून को जब आप काउंटर टॉप पे रखते हैं तो ये काफी सारी जगे को घेरता है और इस वज़े से काउंटर टॉप काफी मैसी और फैला फैला सा लगता है तो friends, मेरे kitchen में कोई भी drawers नहीं है, ये मेरा दूसरा kitchen है, बरतल लगाने की cabinet भी नहीं है, मेरे इस kitchen में only shelf प्रुवाइट की हुई है, इस तरह की shelf में आप only jar वगरे या steel के container वो ही रख सकते हैं अब समस्या ये है कि tiles पर मैं nails नहीं लगा सकती, इन सभी को hang तो नहीं कर सकती, kitchen भी छोटा है, countertop भी छोटा है, खाना बना कर रखने के लिए space भी चाहिए, और जरूरत की कुछ चीजों को countertop पर रखना जरूरी भी है, खाना बनाने के बड़े छोटे spoon, कुछ important घी oil के डिब bottles, coffee tea sugar, ये सभी भी काफी important है, तो मेरे दिमाग में कुछ दिनों से चल रहा था कि कैसे kitchen में इस पूरे utensil holder और spoon fork holder को किसी और जगह पर place किया जाए, जिससे kitchen में मुझे अच्छा सा space मिल जाए, ये मेरे kitchen का last end point है, यहाँ पर मैं इस steel shelf को रखती हूँ, यहाँ पर एक power point भी लगा हुआ है, और counter के end में में मेरे kitchen में थोड़ा सा space बचा हुआ है, तो मैं इस छोटे से space का use तो मेरे दिमाग में एक जुगाडू idea आया कि मेरे पास ply का एक plank पढ़ा हुआ था, ये काफी heavy है और इसकी thickness भी काफी अच्छी है, मैंने इसे पहले कभी किसी DIY के लिए use किया हुआ था, तो ये already paint किया हुआ रखा था, आप ply की जगह पर cardboard का use नहीं कर सकते, क्योंकि वो इ जितने size की मुझे जरूरत थी, ये ply मेरे इस corner पर बिलकुल fix size की आ गई है और ये छोटे से platform जैसे ही लग रही है, मैं इस पर अपना छोटा-छोटा सामान रख सकती हूँ, लेकिन अब problem ही आती है कि मैं इसे set कैसे करूँगी, set करने के लिए मेरे पास एक पतली सी stick रखी ह ये height में थोड़ी चोटी है तो इसे wall के उपर जो थोड़ा सा उठा हुआ हिस्सा रहता है, उसके उपर मैं इस stick को लगा दूंगी, और इस stick के उपर fabricol लगा कर मैं प्लाई को रख दूंगी, तो इस प्लाई को इस stick के उपर टिका कर रख दूंगी तो ये set हो जाएगी, औ और इसके उपर कुछ हैवी वजन रखकर छोड़ दूगी, जिससे ये इस्टिक अपने प्लेस पर चिपक जाएगी, तीन से चार घंटे हो चुके हैं, अब मैं अपने स्पून और स्पैचुला होल्डर इस पर रख सकती हूँ, तो फ्रेंड्स आपने देखा कि मैंने अपने किचिन में चोटा सा कॉर्णर के सामान रख सकती हूँ, जैसे स्पून, स्पैचुला होल्डर और बहुत सारी इस तरह की चोटी चोटी चीजे रख सकते हैं, जिससे हमारे किचिन काउंटर पर जो मैस्क्रियेट होता है, वो थोड़ा सा कम हो जाएगा हमें काम करने की और ज्यादा जगे मिल जाएगी, तो फिर देखिये फ्रेंड्स मेरा एक छोटा सा कॉर्नर बनकर तयार हो गया है, तो आपको आज का मेरा वीडियो कैसा लगा, मुझे लाइक और कॉमेंट करके जरूर बताएं, और अगर आपने मेरे पिछले वीडियो नहीं देखे हैं, तो प्लीज मेरे वीडियो को जरूर देखें, मैं बेसिकली किचिन के टॉपिक के उपर ही अपने जादातर वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज मेरे वीडियो को देखें और शेयर करें